नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों आईटीसी के बारे में। आप जानते हैं काफ़ी समय से एक वैल्यू ट्रैप जैसी इमेज हो गई आईटीसी की, जहां पर एक हाई बनाया था पर काफ़ी समय से डाउनवर्ड मूवमेंट पर चल रहा है। यहाँ आप देखते हैं निफ्टी अपने प्रीवियस हाइस पर आ चुका है, पर आईटीसी ने अपने प्री कोविड लेवल्स से उनको टच नहीं किया है। तो देखेंगे आज लेटेस्ट क्या न्यूज़ आ रही है। आईटीसी के सिगरेट सेगमेंट से एक बड़ी खबर आ रही है। सिगरेट सेगमेंट आप जानते हैं आईटीसी का मेजर रेवेन्यू है, मेजर प्रॉफिट भी वहीं से आता है, तो उसकी न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। और साथ में देखेंगे अभी इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है, क्योंकि निफ्टी ऑलरेडी हाई चल रहा है, तो यहाँ से अगर निफ्टी की तेज़ी कंटिन्यू रहती है तो वहाँ पर कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे देखने अगली बड़ी मूव के लिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूँगा, जो लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ एनालिसिस मिलता रहे। तो आईटीसी का स्टॉक आप देख सकते हैं आज है पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस और आज के दिन दो सौ ग्यारह के आसपास की क्लोजिंग हुई है, लगभग फ्लैट क्लोजिंग हुई है। अगर आप यहाँ पर वन ईयर का चार्ट देखें तो आप समझ सकते हैं कि ढाई सौ के आसपास चलता रहा शेयर। लेवल देखा जाए तो वहाँ से गिरावट हुई लगभग एक सौ साठ, एक सौ पचास तक, और अब आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे स्टॉक एक फ्लैट रेंज में चल रहा था और हाल ही के कुछ एक महीने में जब ओवरऑल मार्केट में तेजी आई तब स्टॉक एक सौ साठ से अब दो सौ ग्यारह, दो सौ बीस के लेवल्स को टच कर चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पिछले हाल ही के टाइम में रिकवरी ज़रूर जारी है, लेकिन पाँच साल में अगर आप देखेंगे तो देख सकते हैं एक समय साढ़े तीन सौ के आसपास का हाई बनाया था, वहाँ से स्टॉक ने डाउनवर्ड परफॉर्मेंस ही दी है। तो चलिए देखते हैं क्या लेटेस्ट न्यूज़ है सिगरेट सेगमेंट से। तो फिलहाल कोई नया सिगरेट ड्राफ्ट बिल पेश किया जा रहा है, वो एक आईटीसी के लिए रिस्क हो सकता है आगे आने वाले टाइम में। तो आप देखिए आईटीसी के मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स हैं एफएमसीजी सेक्टर के, जहाँ सेवेंटी टू परसेंट है, और उसके साथ साथ आप एफएमसीजी सेक्टर को अकेले देखें तो उसमें सिक्सटी फाइव परसेंट सिर्फ सिगरेट से आता है। तो एफएमसीजी सेक्टर जिस पर आईटीसी का फोकस है सिगरेट के अलावा, वहाँ से ज़रूर बूम दिख रहा है। पिछले रिजल्ट्स में भी दिखा था, अभी जनवरी के रिजल्ट्स भी पेश होंगे, और फिर भी आप देख सकते हैं सिगरेट सेगमेंट से सिक्सटी फाइव परसेंट प्रोडक्ट ब्रेकअप है, जिसकी वजह से काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी ले लेती है सिगरेट सेगमेंट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलहाल जो फाइनेंशियल ईयर शुरू हुआ है वहाँ पर सब वरीड थे कि आईटीसी की सिगरेट वॉल्यूम्स में डिस्ट्रप्शंस हुई हैं, क्योंकि कोविड लॉकडाउन की वजह से आप जानते हैं इनकी बिकवाली कम हो गई थी और उसी वजह से एक से दो क्वार्टर थोड़े कम हुए थे आईटीसी के। अगर हम प्रॉफिट देखें तो, और वहीं पर दूसरी बात बताई जा रही है कि इन्वेस्टर्स को एक और रिस्क रहता है, एक और डर रहता है कि जो टैक्स रेट का इंक्रीज है सिगरेट्स पर, क्योंकि आप जानते हैं जब कलेक्शन होता है जीएसटी या किसी का, तो यहाँ पर ये ऐसे सेगमेंट में है सिगरेट जहाँ पर काफ़ी हाई रेट्स रहते हैं, जहाँ से रेवेन्यू आता है टैक्स के रूप में देखा जाए तो। तो यही रीज़न है कि यहाँ पर ये फियर भी बना रहता है। उसके अलावा ईएसजी, तो ईएसजी को लेकर जो कंसर्न्स है एनवायरनमेंट को लेकर, आप जानते हैं सिगरेट फिलहाल एक हार्मफुल चीज़ है, तो वहाँ पर नेचर को लेकर भी, एनवायरनमेंट को लेकर भी उसको हार्मफुल माना जाता है, तो उसके रिलेटेड और एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है कंपनी के प्रोडक्ट पर। तो ये सब प्रॉब्लम्स ऑलरेडी चल रही थी इन्वेस्टर्स के, और यहाँ देखते हैं हम नई प्रॉब्लम क्या सामने खड़ी हुई है। फिलहाल रिपोर्ट्स आ रही हैं कि सेंटर ने प्रिपेयर किया एक ड्राफ्ट बिल, यहाँ पर ड्राफ्ट बिल प्रिपेयर किया है, उसके अकॉर्डिंग जो एज है सेल ऑफ सिगरेट्स और टोबैको प्रोडक्ट्स की वो 21 ईयर्स कर दी जाएगी, 18 ईयर्स जो फिलहाल है। यानी आप देख सकते हैं सिगरेट या स्मोकिंग के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो अच्छी बात है कि स्मोकर की एज थोड़ी बढ़ा दी जाए ताकि यंग एज में स्मोकिंग ना करे। लेकिन यहाँ पर हम कंपनीज की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं ये जो 3 साल का गैप है, यहाँ पर कितने कस्टमर्स होंगे आईटीसी के, वो इफेक्ट हो सकता है अगर ये बिल आगे जाकर पास हो गया तो। तो यहाँ पर एक काफ़ी नेगेटिव की जो 3 इयर्स की रेंज है यहाँ के कस्टमर्स आईटीसी लूज कर सकता है अगर ये ड्राफ्ट बिल हो गया। आईटीसी नहीं, बाकी सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज भी। और आप देख सकते हैं इसको स्ट्रिक्ट करने के लिए जो पेनल्टी होगी स्मोकिंग की वो दो हज़ार रुपये कर दी जाएगी दो सौ रुपये से। तो देख सकते हैं आप ज़्यादा फाइन होगा तो वहाँ पर ज़्यादा स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस होंगी, यानी इनको ब्रेक करने पर हेफ्टी फाइन होगा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे कंट्रोल किया जा सकता है आगे आने वाले टाइम में अगर ये बिल पास हो गया तो। और साथ में trade and commerce in cigarette should be in sealed and intact packing. तो फिलहाल आप देखते होंगे सिंगल सिगरेट्स भी बिकती हैं, वहाँ पर आपको जितनी चाहिए, पर अब आगे यहाँ पर सील्ड पैकेट्स में आ सकते हैं, यानी यानी खरीदना है आपको तो आपको पूरा बॉक्स खरीदना पड़ेगा। यानी कुछ लोग जो काफ़ी कम करते हैं या कुछ छोटे अमाउंट में खरीदते हैं तो वहाँ पर आप देख सकते हैं वो मार्केट भी इफेक्ट हो सकता है। और उसके साथ साथ अगर इलिसिट प्रोडक्ट्स की सेल हुई जो इंक्लूडेड नहीं है इस बिल में, तो वहाँ पर 1 ईयर की इम्प्रिजनमेंट एंड 50,000 फाइन। तो देख सकते हैं आप काफ़ी कड़े रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं और उसका सीधा असर आईटीसी के सिगरेट सेगमेंट पर पड़ सकता है। तो यहाँ पर एडलवीज सिक्योरिटीज़ की तरफ से बोला गया, वहाँ पर एनालिस्ट ने बताया कि अगर ये ड्राफ्ट लॉ बन जाता है तो वहाँ पर सिगरेट इंडस्ट्री को और आगे प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पहला हमने डिस्कस किया कि डिफिकल्टी होगी न्यू कंज्यूमर ऐड करने में, कि मिनिमम एज है वो इंक्रीज कर दी जाएगी और साथ में वॉल्यूम्स पे इंपैक्ट पड़ेगा सेल्स की, क्योंकि आप जानते हैं हमने डिस्कस किया कि सील्ड एंड इंटैक्ट पैक्स में होंगे। तो ये काफ़ी बड़ी मार हो सकती है आईटीसी के लिए आगे आने वाले समय में। और आईटीसी का एफएमसीजी सेगमेंट ज़रूर बढ़ रहा है, पर आप उसका प्रॉफिट देखिए जो सिगरेट सेगमेंट से कंपेयर करें तो काफ़ी मामूली है। वहाँ पर आईटीसी को स्पीड अप करना पड़ेगा, साथ में और बिजनेस है आईटीसी के। यहाँ आप देख सकते हैं paper boards, paper and packaging and साथ में एग्री बिजनेस, होटल बिजनेस। तो होटल बिजनेस ऑलरेडी इफेक्टेड है काफ़ी ज़्यादा, आप देख रहे होंगे होटल बिजनेस अभी रिवाइव नहीं हुआ है। पेपर बोर्ड तब चलेगा जब आप जानते हैं ऑफिस खुल जाएंगे, स्कूल खुल जाएंगे, तो वहाँ पर ज़रूरत होगी इन चीज़ों की। एंड एग्री बिजनेस आप देख सकते हैं यहाँ पर ज़रूर इंप्रूवमेंट दिख रहा है। तो फिलहाल बाकी बिजनेस को एक्सपेंड करना पड़ेगा आईटीसी को, अपनी मार्जिन को मेंटेन करते हुए, इंप्रूव करते हुए, एंड सिगरेट सेगमेंट पर कॉशियस रहेंगे। और ये डर हमेशा बना रहेगा, ऐसा नहीं कि अभी अगर ड्राफ्ट पास नहीं हुआ तो डर चला है, क्योंकि सिगरेट पर आप जानते हैं हमेशा एक फियर बना रहता है कि कोई नया लॉ ना आ जाए, टैक्सेशन कितना होगा, तो ये प्रॉब्लम हमेशा रह सकती है। हालांकि कंपनी काफ़ी अच्छी है, अच्छे प्रॉफिट्स देती है, लेकिन आप जानते हैं स्टॉक कभी भी कोई बाई करता है तो इन्वेस्ट करता है तो फ्यूचर पर्सपेक्टिव से करता है, वहाँ पर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेस सब सामने रहती हैं, तो ये इफेक्ट कर सकता है आईटीसी को। पिछले क्वार्टर की सेल्स देखें तो देखिए 11,180 करोड़ के आसपास सेल्स रही थी कंपनी की, जो लगभग लास्ट सितंबर क्वार्टर के बराबर थी, यानी रिकवरी हो गई थी। और वहीं पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़ा कम था क्योंकि मार्जिन में थोड़ा डिक्रीज था, 36% था, तो लास्ट ईयर इस समय 39% था। यहाँ पर सेल्स में ज़रूर रिकवरी हो गई, उम्मीद है दिसंबर क्वार्टर में और ज़्यादा रिकवरी देखने को मिल सकती है, क्योंकि आप जानते हैं लॉकडाउन हटा है।
एंड काफ़ी चीज़ें ओपन हो गई थी। तो कंपनी प्रॉफिट लगातार बनाई जा रही है, लेकिन यहाँ पर आगे फ्यूचर प्रोस्पेक्टर डिसाइड करेंगे। अब जो आगे लॉज आते हैं या कंपनी कुछ बड़ा मेजर चेंज करती है, वही डिसाइड करेंगे आईटीसी के आई का फेट। तो आईटीसी का आप चार्ट देखते हैं, फिलहाल इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या बनते आ रहे हैं। तो यहाँ पर वीकली चार्ट है, यानी एक कैंडल आपको पर वीक का डाटा दिखा रहा है। आईटीसी में लंबे समय में क्या हुआ कि आईटीसी में बड़ी तेज़ी आई, उसके बाद एक हमें ट्रायंगल पैटर्न बनता दिखा जो कॉन्ट्रैक्ट होता रहा, और वहाँ पर जैसे कॉन्ट्रैक्ट हुआ वहाँ से एक बड़ा फॉल आना शुरू हो गया। कोविड क्रैश से पहले ही यहाँ पर फॉल आना शुरू हो चुका था। यहाँ पर 270 के लेवल से अब हमें आधा होता दिखाई दे दिया शेयर जब कंप्लीट फॉल हो चुका था। तो वहाँ से रिकवरी ज़रूर हुई है और अभी पुराने लेवल से काफ़ी दूर है। तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव हमें दिखाई दे रहा है। चलिए शॉर्ट टर्म देखते हैं, डेली चार्ट पर देखते हैं क्या लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले नोट करने वाली बात है कि आईटीसी में जो तेज़ी आई है एक सौ तिरसठ, एक सौ बासठ के लेवल से, वहाँ पर आईटीसी ने 21 डे 20 डे ईएमए को अच्छा सपोर्ट बना रखा है। उसी को लेकर आईटीसी ने प्रीवियस भी जंप किया था जब निफ्टी में फॉल आया था बड़ा, तो दो सौ वन नाइन्टी एट के आसपास के लेवल से फिर से जंप देखने को मिला है। एंड हाल ही के दिनों में काफ़ी लंबे समय बाद आईटीसी ने अपने 200 ईएमए को क्रॉस किया है। तो 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को आईटीसी ने क्रॉस कर दिया है, वहीं आसपास से एक सपोर्ट लिया। तो आप लंबे समय का देखें तो 200 ईएमए ज़रूर एक इंपॉर्टेंट रहता है। आने वाले समय में इसके आसपास रहे तो आप सचेत हो जाएं। एंड फिलहाल छोटे समय के लिए आईटीसी का सपोर्ट रहेगा इंपॉर्टेंट, वो लगभग ये लेवल रहेगा 205 207 के बीच में। देख सकते हैं आप, पहले एक तरीके का रेजिस्टेंस था, ये दो से तीन बार रेजिस्टेंस लिया, क्रॉस नहीं कर पाया, वहां पर 200 ईएमए से ही स्टॉक को नीचे की तरफ बियर कंट्रोल में आ गया था और वहीं से आप देख सकते हैं फिलहाल क्रॉस किया, लगभग उसी लेवल के आसपास से आईटीसी ने सपोर्ट लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं निफ्टी में गिरावट हुई थी एक दिन 700 पॉइंट की, पर वो फॉल्स गिरावट तो की आप देख रहे हैं निफ्टी अब 13,000 से 14,200 आ चुका है। तो लेवल वही है, कुछ दिनों में आईटीसी के मूवमेंट की वजह से आपको 200 डे ईएमए भी यहाँ पर लगभग मिलेगा 200 के आसपास। तो ये काफ़ी अच्छा लेवल रहेगा आपको रेफरेंस के हिसाब से। इस लेवल को आईटीसी अगर सस्टेन नहीं कर पाता है तो फिलहाल उस स्टॉक में गिरावट दोबारा आ सकती है, क्योंकि मार्केट्स भी आप जानते हैं काफ़ी हाई जा चुके हैं, तो एक समय होगा जब टॉप बन जाएगा और वहाँ से एक बड़ी करेक्शन आएगी। तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि स्टॉक में उस समय क्या लेवल चल रहा है। मेजर तेजी की बात करें आईटीसी में तो जो लेवल है लगभग 220 के आसपास। अगली तेजी जो आएगी आईटीसी में 15, 20, 25 इतने पॉइंट की, वो इस लेवल के ऊपर आएगी। तो फिलहाल आईटीसी रेंज बाउंड है, जहां पर 198, 200 के लेवल से लगभग 220 के लेवल, इस लेवल में आईटीसी रेंज बाउंड है। एंड यहाँ पर अब जिस साइड आपको ब्रेकआउट दिखेगा उस साइड आपको अगला बड़ा मूव आता दिखेगा। एंड इस ब्रेकआउट का जो अगला टारगेट होगा लगभग 235 के आसपास होगा। तो 220 के ऊपर 235, 240 के आसपास जा सकता है आईटीसी। तो ये थी दोस्तों ITC related latest news analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।